भारत की आर्थ व्यवस्था को रफ्तार देता है आर्थिक राजधानी मुंबई शहर इस मुंबई की रफ्तार उसकी सडके हैं देश की सडक निर्माण में नया इतिहास प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्रित्व में रचा गया है आज पहली बार देश में ऐसी सरकार है जिसने इंफ्रास्ट्रक्चर को एक मानिविय स्वरूप दिया इंफ्रास्ट्रक्चर का एक ऐसा हुमन टच जो आज हर किसी के जीवन को सपर्ष कर रहा है ऐसे दूरदर्शी माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के करकमलों से आज मंबई में 6,089 करोड रुपई की लागत से 397 किलोमीटर लबाई की सडकों का कॉनक्रीटी करण का काम शुरू होने जा रहा है मंबई में 2,050 किलोमीटर लंबी सडकें हैं जिन में से 990 किलोमीटर लंबी सडकों का कॉनक्रीटी करण अब तक हुआ है और 265 किलोमीटर लंबी सडकों का कॉनक्रीटी करण काम चल रहा है लेकिन बची हुई 850 किलोमेटर सडकें बारी यातायात हर साल मुसलाधर बारिश से होने वाले जल भराव और उससे बनने वाले गड़ों की समस्या से जूचती है और यातायात में अवरोध पैदा होता है विशय की गंभीरता को समझते हुए बाहराष्ट्र के बाननिय मुख्य मंत्री श्री एकनात शिंदे जी और बाननिय उप मुख्य मंत्री श्री देवेंद्र फड्नवस जी की सरकार ने ठोस कदम उठाए हैं बुंबई में सडक कॉंक्रीटी करण को अब रफ्तार दी गई है BMC द्वारा पहली बार इतनी बड़ी संख्या में सडक कॉंक्रीटी करण का काम होने जा रहा है जिससे सडके अच्छी बने और हमेशा गंडों से मुक्त रहें बची हुई 450 किलोबीटर सडकों का कॉंक्रीटी करण भी आने वाले समय में जल्द से जल्द करने के निर्देश महराष्टर की गतिशील सरकार ने दिये हैं कॉंक्रीट की नई सडकें रफ्तार के साथ सुरक्षित तब ही प्रदान करेंगी उच्चतम गुणवत्ता से बनी पूर्व निर्मित नालियां मजबूती प्रदान करेंगी तथा यूटिलिटी डक्स के कारण बार-बार खुदाई की जरूरत नहीं रहेगी जिससे सडकों को लंबी आयू मिलेगी ट्राफिक को गती मिलने से कारबन उचसर्जन कम होगा गाड़ी की माइलेज और पैसों की बचत बढ़ेगी हर 400 मीटर की दूरी पर बरसाती पानी संजोने वाले सोक पीट बनेंगे पार दर्शिता से की गई बिडिंग, सर्वश्रेष्ट कमपनिया, कुशल श्रम शक्ति, उच्च गुनवत्ता वाली मशीनरी इन सब का मेल होकर मुंबई की सडकों का कॉंक्रीटी करन नया इतिहास रचने जा रहा है